हिंदी दर्शन में आपका स्वागत है। आज की कक्षा से हम भारतीय काव्यशास्त्र प्रारंभ करने जा रहे हैं। भारतीय काव्यशास्त्र को प्रारंभ करने से पूर्व हम संस्कृत काव्यशास्त्र के प्रसिद्ध आचार्यों की देन के विषय में जानेंगे, क्योंकि यहाँ से हिंदी की लगभग प्रतियोगी परीक्षाओं में एक प्रश्न पूछा जाता है। काव्यशास्त्र का जो प्राचीनतम ग्रंथ है वह भरत मुनि का नाट्यशास्त्र माना जाता है। यह काव्यशास्त्र की उपलब्ध सर्वप्रथम रचना भी मानी जाती है। भरत मुनि के बाद में भामह, उसके पश्चात उद्भट, दंडी, वामन, रुद्र, महाराजा भोजराज, ध्वनिकार आनंदवर्धन, मम्मट, जयदेव, विश्वनाथ, अप्पय दीक्षित और पंडित जगन्नाथ इत्यादि महान विद्वानों के बारे में यहाँ हम चर्चा करेंगे, जिन्होंने काव्यशास्त्र के क्षेत्र में अविस्मरणीय योगदान दिया है। तो सबसे पहले हम भरत मुनि की बात करते हैं। भरत मुनि का समय दूसरी सदी माना जाता है और इनकी प्रमुख रचना नाट्यशास्त्र मानी जाती है। नाट्यशास्त्र साहित्य शास्त्र का प्राचीनतम ग्रंथ माना जाता है। भरत मुनि को रस संप्रदाय का प्रवर्तक माना जाता है। रसवादी आचार्य भरत मुनि रस संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं। इन्होंने नाट्यशास्त्र के षष्ठम अध्याय में रससूत्र की स्थापना की है। विभावानुभाव व्यभिचारी भाव संयोगाद रस निष्पत्ति सूत्र देते हुए भरत मुनि ने अपने रससूत्र की व्याख्या करते हुए कहा है कि जिस प्रकार नाना व्यंजनों एवं औषधि आदि के संयोग से रसादि उत्पत्ति होती है, उसी प्रकार नाना भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। जिस प्रकार गुड़ आदि द्रव्यों एवं उपसेचक तथा औषध आदि से ठंडाई के रस उत्पन्न होते हैं, उसी प्रकार नाना भावों यानी विभाव आदि के संयोग से स्थायी भाव रस की स्थिति को प्राप्त करते हैं। भरत मुनि ने आठ रसों की चर्चा की है, जिसमें से चार इन्होंने प्रधान रस बताए हैं। आठ में से चार प्रधान रस बताए हैं। कौन कौन से? श्रृंगार, रौद्र, वीर और विभत्स। पुनः श्रृंगार रस से हास्य, रौद्र से करुण, वीर से अद्भुत और विभत्स से भयानक रस की उत्पत्ति मानते हुए ये आठ रसों की बात करते हैं। नाट्यशास्त्र में ही इन्होंने नाट्यशास्त्र में ही इन्होंने जो अलंकार हैं उनका उल्लेख किया है और चार अलंकारों की बात करते हैं। चार अलंकारों में कौन-कौन से अलंकारों की बात करते हैं आपसे पूछा जा सकता है। कौन से चार अलंकारों की बात भरत मुनि नाट्यशास्त्र में करते हैं? उपमा, दीपक, रूपक और यमक अलंकार के बारे में। इसके साथ ही दस काव्य गुण जिसमें श्लेष, प्रसाद, समता, समाधि, माधुर्य, ओज, पद, सौकुमार्य, अर्थ, व्यक्ति, उदारता और कांति की बात करते हैं। और दस काव्य दोषों की बात भरत मुनि करते हैं जिसमें गूढ़ार्थ, अर्थांतर, अर्थहीन, भिन्नार्थ, एकार्थ, अभिलुप्तार्थ, न्यायोपोत, विषम, विसंधि और शब्दच्युत की बात करते हैं। आगे देखते हैं भामह के संदर्भ में। भामह का समय सातवीं सदी माना जाता है और इनकी प्रमुख रचना काव्यालंकार मानी जाती है। ये अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य माने जाते हैं। इन्हें अलंकारवादी आचार्य कहा जाता है। इनकी रचना जो काव्य अलंकार है इसे अलंकार शास्त्र की प्रथम स्वतंत्र रचना एवं व्यवस्थित रचना माना जाता है, जिसमें छह परिच्छेद और छह परिच्छेद और चार सौ पद्य हैं। शब्दार्थो सहितो काव्यम, यह काव्य लक्षण है जिसका प्रतिपादन किया है भामह ने। प्रश्न कई बार पूछा जाता है, शब्दार्थो सहितो काव्यम जो काव्य लक्षण है ये किसने दिया है? तो भामह ने दिया है, जिसका अर्थ होता है शब्द और अर्थ सहित काव्य है। इसके साथ ही न कांतम भी निर्भूषम विभाति वनिता मुखम, अलंकार के विषय में इनका निम्न कथन अत्यंत प्रसिद्ध है जो कई बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। ये अलंकार को व्यवस्थित और विवेचित करते हुए वक्रोक्ति को सौंदर्य और अलंकार का बीज यानी मूलाधार स्वीकार करते हैं। कौन? भामह। इन्होंने तीन काव्य गुणों की बात की है और दस दोषों की बात की है। तीन काव्य गुण कौन कौन से? माधुर्य, ओजो, प्रसाद। वक्रोक्ति को इन्होंने अतिशयोक्ति का पर्याय माना है। भामह ने वक्रोक्ति की प्रथम बार चर्चा करते हुए उसे अतिशयोक्ति का पर्याय माना है और वैदर्भी और गौड़ी रीतियों को इन्होंने एक माना है। भामह के विषय में माना जाता है कि ये रस विरोधी आचार्यों में प्रथम स्थान प्राप्त करते हैं। ध्यान रखेंगे, रस विरोधी आचार्यों में प्रथम स्थान किसे प्राप्त है? तो भामह को प्राप्त है। इनकी दृष्टि में रस जो है वह गौण है, गौण स्थान प्राप्त करता है। आगे देखते हैं दंडी के संदर्भ में। दंडी का समय आठवीं सदी और इनकी जो प्रमुख रचना है वह काव्यादर्श मानी जाती है।
दंडी के विषय में कहा जाता है कि कुछ अंशों में ये रीति संप्रदाय के उद्भावक और आंशिक रूप से अलंकार संप्रदाय के समर्थक माने जाते हैं। अलंकारवादी आचार्य दंडी ने अलंकार को काव्य की आत्मा मानते हुए क्या कहा है? काव्य शोभाकारान धर्मान अलंकार पृच्छते, अर्थात काव्य में शोभा उत्पन्न करने वाले धर्म ही अलंकार कहलाते हैं। दंडी ने अलंकारों की संख्या कितनी मानी है? पैंतीस मानी है। भामह जहाँ अलंकार के मूल में वक्रोक्ति को मानते हैं, वहीं दंडी अतिशयोक्ति को स्वीकार करते हैं। दंडी रीति निरूपक आचार्य भी माने जाते हैं। रीतियों का स्वरूप विवेचन और पार्थक्य निर्देश सर्वप्रथम दंडी ने ही किया है। अलंकार के मूल में अतिशयोक्ति को मानते हैं। एक और महत्वपूर्ण बात दंडी के विषय में, इन्होंने रीति के स्थान पर मार्ग शब्द का प्रयोग किया है। ध्यान रखेंगे, दंडी ने रीति के स्थान पर मार्ग शब्द का प्रयोग किया है और वैदर्भी और गौड़ी रीति का स्पष्ट भेद किया है। इन्होंने गुण को वैदर्भी रीति का प्राण कहा है। दंडी ने दस गुण और दस दोषों की चर्चा की है। इसके साथ ही इन्होंने नाटक को मिश्र काव्य कहा है। इस प्रकार हम क्या कह सकते हैं कि दंडी केवल सिद्धांतवादी ही नहीं बल्कि एक सफल कवि भी माने जाते हैं। आगे देखते हैं वामन के संदर्भ में। वामन का समय है आठवीं सदी माना जाता है और इनकी जो रचना है महत्वपूर्ण काव्य अलंकार सूत्रवर्ती मानी जाती है। ये रीति संप्रदाय के प्रतिष्ठापक माने जाते हैं। रीति को काव्य की आत्मा मानते हुए रीतिरात्मा काव्यस्य, यह जो कथन है कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, जो वामन का ही कथन है। इसके साथ ही कई बार परीक्षाओं में विशिष्ट, याद रखेंगे, विशिष्ट पद रचना रीति, यह कथन भी पूछा जाता है जो रीति के संदर्भ में किसने कहा है? वामन ने कहा है। काव्यालंकार सूत्रवर्ती में वामन की एकमात्र जो रचना मानी जाती है, इसके तीन अंश माने जाते हैं। आठवीं शताब्दी में रीति का सर्वप्रथम प्रयोग करने वाले वामन ही माने जाते हैं। पांचाली रीति की उद्भावना वामन ने ही सबसे पहले की है। इन्होंने गुण और अलंकार का भेद किया है। ध्यान रखेंगे, गुण और अलंकार का भेद करने वाले कौन है? वामन माने जाते हैं। काव्य शोभाया कर्तारो धर्मा गुणाः, ये किसने कहा है? तो वामन ने कहा है। क्यों? क्योंकि इन्होंने गुण और अलंकार में भेद किया है। आगे देखते हैं रुद्रट के संदर्भ में। रुद्रट का समय नौवीं शताब्दी माना जाता है और इनकी प्रमुख रचना जो है वह काव्य अलंकार मानी जाती है। रुद्रट अलंकार संप्रदाय के पोषक माने जाते हैं। इन्होंने अलंकारों का सर्वप्रथम वैज्ञानिक रूप से विभाजन किया है और वास्तव में औपम्य, अतिशय और श्लेष इन चार आधारों पर अलंकारों का विभाजन करते हुए इन्होंने सत्तावन अलंकार बताए हैं। किसने? रुद्रट ने। रुद्रट ने प्रतिभा के दो भेद किए हैं, सहजा और उत्पाद्य। सहजा ये कई बार परीक्षा में पूछा जाता है और उत्पाद्य, ये दो भेद किसके किए हैं? प्रतिभा के रुद्रट ने दो भेद किए हैं। ये प्रथम आचार्य हैं जिन्होंने अलंकारों का वैज्ञानिक दृष्टि से विभाजन किया है। महत्वपूर्ण प्रश्न है। इन्होंने सर्वप्रथम वक्रोक्ति को शब्दालंकारों के वर्ग में स्थान दिया है। आगे देखते हैं आनंदवर्धन। आनंदवर्धन का समय नौवीं सदी माना जाता है और उनकी जो प्रमुख रचना है वह ध्वन्यालोक मानी जाती है। ध्वन्यालोक के रचनाकार जो आनंदवर्धन है, इन्होंने ध्वनि को ही काव्य की आत्मा माना और क्या कहा? काव्यशात्मा ध्वनि ही रीति बुद्धिर्ते, तो ध्वनि को ही ये काव्य की आत्मा मानते हैं। ये ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक आनंदवर्धन पंडित जगन्नाथ के शब्दों में साहित्य शास्त्र के मार्ग व्यवस्थापक थे। कौन? आनंदवर्धन। किसके शब्दों में? जगन्नाथ के शब्दों। आगे देखते हैं मम्मट के संदर्भ में। मम्मट का जो समय है वह ग्यारहवीं शताब्दी माना जाता है और इनकी जो प्रमुख रचना है वह काव्य प्रकाश मानी जाती है। इनकी प्रमुख रचना कौन सी है? काव्य प्रकाश। मम्मट का उदय कश्मीर से हुआ है। इनकी लब्ध प्रतिष्ठित रचना काव्य प्रकाश ही है। तद दोषो शब्दार्थो सगुणावलंकृति पुनः वापि। मम्मट ने काव्य में अलंकार का होना आवश्यक नहीं माना है। बहुत बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। इनका मत क्या है कि तद दोषो शब्दार्थो अर्थात दोष रहित सगुण सहित रचना काव्य है। सगुणा वन अलंकृति पुनः क्वापि, उसमें अलंकार हो सकते हैं और कहीं नहीं भी हो सकते। इन्होंने किन्होंने मम्मट ने शक्ति निपुणता अभ्यास काव्य हेतु को माना है। अर्थात इन्होंने शक्ति, निपुणता और अभ्यास, ये अलग अलग कर लेंगे आप। शक्ति, निपुणता और अभ्यास, ये तीन काव्य हेतु बताए हैं जो कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। इन्होंने अभिनव गुप्त सम्मत रसाभिव्यक्ति की मान्यता का समर्थन किया है। आगे देखते हैं कविराज विश्वनाथ के संदर्भ में।
इनका समय चौदहवीं सदी माना जाता है और इनकी जो प्रमुख रचना है वह साहित्य दर्पण मानी जाती है। विश्वनाथ की जो साहित्य दर्पण है वह बहुचर्चित और लब्ध प्रतिष्ठित रचना मानी जाती है। वाक्यम रसात्मक काव्यम। पंडित विश्वनाथ ने काव्य का लक्षण यह बताया है जो कई बार पूछा जाता है, अर्थात काव्य का सर्वांग वर्णन इन्होंने किया है। रसवादी सिद्धांत जो भरत मुनि से आरंभ हुआ था, कविराज विश्वनाथ के रूप में पूर्ण हुआ माना जाता है। इन्होंने काव्य के चार प्रयोजन माने कितने प्रयोजन माने हैं इन्होंने काव्य के? तो चार प्रयोजन कविराज विश्वनाथ ने काव्य के माने हैं। एक और महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको ध्यान में रखना है, इन्होंने लाटी रीति का प्रणयन किया है। विश्वनाथ ने लाटी रीति का प्रणयन करते हुए जो रीतियाँ हैं वह चार बताई हैं, वैदर्भी, गौड़ी, लाटी और पांचाली। इन्होंने वीर रस के भी चार भेद किए हैं। साथ ही साथ इन्होंने जो काव्य के दृश्य और श्रव्य भेद जो हैं काव्य के, इन्होंने चार प्रयोजन बताते हुए धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को प्रमुख चार प्रयोजन माना है। तो आप ध्यान रखेंगे, काव्य के चार प्रयोजन बताए हैं कौन कौन से? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। चार रीतियाँ बताई हैं इन्होंने। लाटी बताई है जिसमें वैदर्भी, गौड़ी, लाटी और पांचाली। आगे देखते हैं पंडित जगन्नाथ के संदर्भ में इनका समय सत्रहवीं शताब्दी माना जाता है और इनकी प्रमुख जो रचना है वह रसगंगाधर मानी जाती है। रसगंगाधर में अध्यायों का नामकरण आनंद शीर्षक आनंद आनंद शीर्षक से किया गया है। रमणीय अर्थ प्रतिपादक शब्द काव्य। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, आप अच्छे से इसको ध्यान में रखेंगे। ये यार्थ, ये यहाँ से आप हटा लेंगे। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्य। ये पंडित जो जगन्नाथ है इन्होंने काव्य का लक्षण बताया है जो कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। जगन्नाथ ने काव्य के चार भेद बताए हैं। कौन से चार भेद? उत्तमोत्तम, उत्तम, मध्यम और अधम। प्रतिभा को इन्होंने एकमात्र काव्य हेतु माना है। यह प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। प्रतिभा को एकमात्र काव्य हेतु किसने माना है? तो पंडित जगन्नाथ ने एकमात्र काव्य हेतु प्रतिभा को माना है। ध्वनि संप्रदाय के प्रबल समर्थक रहे हैं। साथ ही साथ रसवादी आचार्य जगन्नाथ रस के सर्वांग निरूपक आचार्य माने जाते हैं, परंतु काव्य में ये ध्वनि को महत्व देते हैं, इसलिए ये ध्वनि के प्रबल समर्थक माने जाते हैं। आगे देखते हैं संस्कृत के जो प्रसिद्ध काव्यशास्त्रीय ग्रंथ हैं और रचनाकार हैं, उनका कालक्रमानुसार अध्ययन हम करेंगे, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आपसे बनाया जा सकता है, कालक्रम का बनाया जा सकता है, रचना देकर आपसे क्रम वाला प्रश्न पूछा जा सकता है, आचार्य देकर आपसे क्रम वाला प्रश्न पूछा जा सकता है और आचार्य की रचना देकर आपसे उसका नाम पूछा जा सकता है और जो आचार्य हैं इनकी समय सीमा के अनुसार भी आपसे क्रम से लगवाए जा सकते हैं। तो आप एक बार जो ये प्रमुख आचार्य हैं इनको क्रम से देख लेंगे, याद कर लेंगे। तो आइए देखते हैं कालक्रमानुसार प्रमुख संस्कृत के प्रसिद्ध आचार्य और उनकी रचनाएं। सबसे पहले दूसरी सदी के जो आचार्य हैं वो हैं भरत मुनि, जिनका प्रसिद्ध ग्रंथ है नाट्यशास्त्र। तो आप क्रम के अनुसार इनको अच्छे से याद कर लेंगे। इसके पश्चात सातवीं शताब्दी में भामह आते हैं, जिनका प्रसिद्ध जो ग्रंथ है वह काव्यालंकार माना जाता है। इसे भामालंकार के नाम से भी जाना जाता है। फिर आप ध्यान रखेंगे दंडी, वामन और उद्भट, इनकी रचनाएं देख लेंगे। दंडी की काव्यदर्श, वामन की काव्यालंकार सूत्रवर्ती और उद्भट की काव्यालंकार सार संग्रह या काव्यालंकार संग्रह मानी जाती है। ये जो तीनों आचार्य हैं, ये दंडी, वामन और उद्भट, इन तीनों का समय आठवीं सदी माना जाता है। क्रम से लगाएंगे तो आप ध्यान रखेंगे लगभग आठवीं सदी कोई, आठवीं सदी के प्रथम में दंडी, फिर मध्य में वामन और उद्भट, अंत में तो भामह दूसरी सदी, भरत दूसरी सदी, भामह सातवीं सदी और दंडी, वामन और उद्भट आठवीं सदी याद रखेंगे। इसके पश्चात जो महत्वपूर्ण संस्कृत आचार्य हैं भट्ट, लोल्लट, शंकुक, रुद्रट, आनंदवर्धन और व्यास, इन सभी का समय माना जाता है नौवीं सदी के आसपास। कोई जैसे लोल्लट है प्रारंभ के हैं, शंकुक हैं प्रथम चरण, प्रथम चरण के, आनंदवर्धन भी मध्य चरण के। आप इतना याद रखेंगे कि लोल्लट, शंकुक, रुद्रट, आनंदवर्धन ये नौवीं सदी के माने जाते हैं। लोल्लट की प्रमुख रचना नाट्यशास्त्र की टीका जो अप्राप्य है, शंकुक की नाट्यशास्त्र की टीका अप्राप्य है, रुद्रट की काव्यालंकार, आनंदवर्धन की ध्वन्यालोक और व्यास की अग्निपुराण मानी जाती है। इसके पश्चात हम देखते हैं राजशेखर और भट्टनायक का समय माना जाता है नौवीं दसवीं शताब्दी। राजशेखर की प्रमुख रचना काव्य मीमांसा और भट्टनायक की प्रमुख रचना हृदय दर्पण। कई बार पूछा जा चुका है, इनकी जो रचना है अप्राप्य है लेकिन पूछा जाता है। इसके बाद में ध्यान रखेंगे धनंजय, भोज, कुंतक, अभिनव गुप्त, और क्षेमेंद्र, इनका जो समय है लगभग दसवीं ग्यारहवीं सदी के आसपास माना जाता है। तो आप इस प्रकार से इसको क्रम में लगा लेंगे। भरत दूसरी सदी, भामह सातवीं, फिर दंडी वामन उद्भट आठवीं, लोल्लट शंकुक रुद्रट आनंदवर्धन ये नौवीं सदी के आसपास, राजशेखर भट्टनायक धनंजय भोज कुंतक अभिनवगुप्त दसवीं ग्यारहवीं सदी, फिर महिम भट्ट और मम्मट ग्यारहवीं सदी। इसमें महिम भट्ट की जो रचना है व्यक्ति विवेक पूछा जाता है और मम्मट की काव्य प्रकाश रचना प्रमुख है। फिर इसके पश्चात देखते हैं बारहवीं सदी में रुय्यक और हेमचंद्र आते हैं। हेमचंद्र की काव्यानुशासक अनुशासन प्रमुख रचना मानी जाती है। जयदेव, सरदातनय, विद्यानाथ, विद्याधर और भानुदत्त ये तेरहवीं चौदहवीं सदी के आसपास माने जाते हैं। इसके बाद में पूछे जाते हैं विश्वनाथ जो चौदहवीं सदी में आते हैं क्रम में लगाने वाले प्रश्नों में, जिनकी प्रमुख रचना साहित्य दर्पण है। सोलहवीं शताब्दी रूप गोस्वामी, जिनकी प्रमुख रचना उज्ज्वल नीलमणि है। इसके पश्चात सोलहवीं शताब्दी में आते हैं कवि कर्णपूर्ण और अप्पय दीक्षित, और सत्रहवीं शताब्दी में जगन्नाथ की जिनकी प्रमुख रचना है रस गंगाधर। इस प्रकार से आप इनको क्रम से देख लेंगे। तो आज के लिए इतना ही। अगली कक्षा में हम जो भारतीय काव्यशास्त्र है उसका विधिवत अध्ययन प्रारंभ करेंगे। धन्यवाद।